देखिए, कंपटीशन के इस दौर में आप प्राइस बढ़ाकर अपना प्रॉफिट नहीं बढ़ा सकते। जैसे ही आप प्राइस बढ़ाएंगे आपकी सेल घट जाएगी। तो आपको करना क्या है, लालच में वो वही प्रोडक्ट लेता है जिन पर हाई प्रॉफिट कंपनी को होता है, और ज़्यादातर डिस्काउंट ऐसे प्रोडक्ट्स पर दिया जाता है जिसमें ऑलरेडी कंपनी का profit margin बहुत बड़ा होता है। जिस भी कस्टमर के साथ आप डील कर रहे हैं उसको बातों ही बातों में ये बात जरूर बताएं कि अगर हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है। फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई आ, सेल्स बढ़ाने के ग्यारह तरीके, और बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को पसंद करके हमारे ऑफिस में कमेंट किया, कॉल किया, मेल किया कि सर आप थोड़े तरीके और बताएं ताकि हमारे बिजनेस को हम तेज़ी से डेवलप कर सकें, क्योंकि जो तरीके आपने बताए उनमें से बहुत सारे तरीके हमारे काम के थे, उनको हमने इंप्लीमेंट कर लिया, हम और ज़्यादा तरीके जानना चाहते हैं। तो आज हम बात करेंगे प्रॉफिट बढ़ाने के आठ तरीके। ऐसा क्या करें कि हमारे बिजनेस में प्रॉफिट बढ़े, सेल्स का वॉल्यूम बढ़े और हम अपने बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर लेकर जाएं। तो सबसे पहला जो मेथड है वो क्या है, referral marketing. Friends, referral marketing ना एक बड़ा पावरफुल टूल है। आपने जितने भी कस्टमर्स के साथ काम किया है, जितने भी कस्टमर्स को अपने प्रोडक्ट या अपने सर्विसेज दिए हैं, आप उनसे रेफरल मांगने में हिचकिचाते हैं। आपको लगता है मेरा सेटिस्फाइड कस्टमर मुझे रेफरल देगा। तो मैं पूरे विश्वास के साथ आपको एक बताना बात बताना चाहता हूं कि सौ कस्टमर जो आपके हैं उनमें से अस्सी परसेंट जो सेटिस्फाइड कस्टमर हैं, उन अस्सी परसेंट कस्टमर्स में से, मतलब अस्सी कस्टमर्स में से केवल दस परसेंट कस्टमर ऐसे होते हैं जो आपको रेफरल देते हैं। मतलब सौ में से आठ क्लाइंट ऐसे हैं जो आपको रेफरल दे देते हैं, वो भी जब जब उनको लगता है कि किसी को उनके प्रोडक्ट की ज़रूरत है, उसके जैसे प्रोडक्ट की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप आस्क करते हैं, आप अपने कस्टमर से रेफरल के बारे में बात करते हैं, तो बात करने पर नंबर ऑफ रेफरल की मैच्योरिटी कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है और बहुत सारे रेफरल्स आपको मिलना शुरू हो जाते हैं। इसीलिए आस्क फॉर रेफरल, और उसके लिए ज़रूरत क्या है, रेफरल मार्केटिंग करने की। और मार्केटिंग का मतलब क्या है, जिस भी कस्टमर के साथ आप डील कर रहे हैं उसको बातों ही बातों में ये बात ज़रूर बताएं कि अगर आप हमारे सेटिस्फाइड कस्टमर हैं और आप हमें रेफरेंस देंगे तो हम आपको ये इंसेंटिव देने वाले हैं, या बेनिफिट देने वाले हैं, या एक लॉयल्टी बोनस देने वाले हैं, या डिस्काउंट देने वाले हैं, या आपको एक्स्ट्रा गिफ्ट देने वाले हैं, या एक्स्ट्रा आपको ये फीचर्स देने वाले हैं। तो ये जो रेफरल मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट है ना, ये बिजनेस में, इंडस्ट्री में बहुत कारगर होता है। अगर आप देखें ओला, उबर और जोमेटो या किसी भी तरह की ऐप को आप देखेंगे ना, वो रेफरल मार्केटिंग पर बहुत अधिक फोकस करते हैं। मेक माई ट्रिप हो गया, तो ये लोग क्या जानते हैं कि एक कस्टमर जो आप उनसे सेटिस्फाइड है वो जो रेफर देगा उससे मिलने वाले बिजनेस के बदले वो कुछ ना कुछ उसको बेनिफिट जरूर देंगे, जिसके लिए वो प्रॉपर रेफरल मार्केटिंग करते हैं। और बहुत सारी कंपनीज है तो उसके लिए प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाए हुए है कि अपनी वेबसाइट पे कस्टमर को लॉगिन देते हैं और लॉगिन के बाद में वहां पर वो अपने रेफरेंस को फीड कर सकते हैं और क्या रिवॉर्ड पॉइंट्स, क्या बेनिफिट्स उनको मिल सकते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी देते हैं। तो रेफरल मार्केटिंग का बहुत अधिक इस्तेमाल करें, जो आपके बिजनेस को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए कारगर सिद्ध होगा। नेक्स्ट जो है, ज्वाइन बिजनेस नेटवर्किंग क्लब्स। आज बहुत सारे बिजनेस नेटवर्किंग क्लब बने हुए हैं जहां पर जो क्लब ऑर्गेनाइजर है ना, क्लब का जो ओनर है, उसका उद्देश्य यही है कि लोग आपस में मिलें एक दूसरे से, अपने बिजनेस की जानकारी शेयर करें और एक दूसरे को ज़रूरत पड़ने पर रेफरल दें। अगर उनके लिंक में किसी भी पर्सन को उस तरह के प्रोडक्ट या सर्विस की ज़रूरत है जैसा व्यक्ति उनके रेफरेंस में है, तो तुरंत उसका नाम रिकमेंड करें। तो पावर ऑफ रिकमेंडेशन की वजह से भी बहुत बड़ा बिजनेस मिलता है। इसीलिए आपको ज़रूरत है बिजनेस नेटवर्किंग क्लब्स को ज्वाइन करने की। मेरे एक फ्रेंड है, वो चलाते हैं बेनियन ट्राइब बीटी, और बीटी जो क्लब है वो प्योरली एक बिजनेस नेटवर्किंग क्लब है। लोग वहां पर आते ही इसलिए हैं ताकि बिजनेस रिलेशन डेवलप हो, एक दूसरे को बिजनेस रेफरल्स मिले। तो इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस को जब आप ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है। Next, eliminate expensive amenities and services. अभी बहुत सारी कंपनीज ना केवल इसलिए फेल हो गई कि वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव एमिनिटीज और सर्विसेज देती थी। जैसे अगर आप देखें, किंगफिशर एक एयरलाइन थी, और किंगफिशर एयरलाइन की खासियत क्या थी कि जहां पर तीन चार एयर होस्टेस चाहिए वहां बारह बारह एयर होस्टेस एक फ्लाइट में होती थी। वहां पर आ, आपको हेडफोन अलग से मिल रहा है, आपको टिश्यू पेपर्स अलग से मिल रहे हैं, बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज़ मिलती थी जिसकी वजह से लोग किंगफिशर को यूज़ करना पसंद करने लगे। साथ ही साथ वो ये कंपैरेटिवली वो कॉस्ट चाहते थे जो कॉस्ट बाकी एयरलाइंस दे रही है। तो जब कॉस्ट कॉन्शियस मार्केट होती है ना, तो आपको ऐसी सर्विसेज को एलिमिनेट कर देना चाहिए जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ, कोविड से पहले हमारी कंपनी में भी हम हमारे कस्टमर के लिए एक proper designed well printed catalogue देते थे। उस प्रिंटेड कैटलॉग की जो कॉस्ट थी वो नब्बे रुपये से लेकर एक सौ तीस रुपये थी। अलग अलग तरह के कैटलॉग्स थे। हमने क्या किया, हमने देखा कि हर महीने दो से तीन लाख रुपए तो हमारे केवल कैटलॉग्स पर खर्च हो जाते हैं। हमने क्या किया, हमने नंबर ऑफ कैटलॉग्स को जो थे हमारे उनको रीडिज़ाइन करके पीडीएफ में कन्वर्ट किया। अब जो cost of acquisition of customer है या जो एक्सपेंसिव एम्यूनिटी हम उनको दे रहे हैं वो वहां पर हमने एलिमिनेट कर दी। हमने इन कैटलॉग्स को खत्म कर दिया तो दो से तीन लाख रुपए का नेट प्रॉफिट हमारी कंपनी में बढ़ गया पर मंथ का, है ना। और साथ ही साथ क्या हुआ कि कस्टमर के, के पास जब हमने कैटलॉग भेजा तो वो कैटलॉग हमेशा उसके फ़ोन में रहता है, वो जब चाहे देख लेता है। आजकल हार्ड कॉपी का ट्रेंड नहीं है, आजकल सॉफ्ट कॉपीज़ का ट्रेंड है। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आप अपने ऑफिस में एलिमिनेट कर सकते हैं, अपनी कंपनी में एलिमिनेट कर सकते हैं और अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। Next, reduce cost of production. आपको ज़रूरत है आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिड्यूस करने की। अब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिड्यूस करने का मतलब है अगर आपके माल की लागत घट जाए। देखिए कंपटीशन के इस दौर में आप प्राइस बढ़ाकर अपना प्रॉफिट नहीं बढ़ा सकते। जैसे ही आप प्राइस बढ़ाएंगे आपकी सेल घट जाएगी। तो आपको करना क्या है, आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटानी है। आपको ये देखना है कि कौन कौन सी एक्स्ट्रा कॉस्ट आपकी जा रही है जिसकी वजह से आपका प्रोडक्ट महंगा आपको पड़ रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि पैकेजिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि लेबर की जो प्रोडक्शन की स्पीड है वो बहुत कम है जिसकी वजह से उतने खर्चे में कम प्रोडक्शन हो रहा है, तो उसको हम कैसे बढ़ा सकते हैं, उनकी एफिशिएंसी को कैसे बढ़ा सकते हैं, है ना। तो ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पर आपको काम करना होगा। और अगर आपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को पाँच परसेंट भी कम कर लिया ना तो आपका प्रॉफिट वॉल्यूम बढ़ जाएगा। तो ये काम करना भी बहुत ज़रूरी है प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, buy raw material at instant payment. Friends एक बात को ध्यान रखिएगा, हर मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर जब रॉ मटेरियल को या फिनिश मटेरियल को इंस्टेंट पेमेंट पर लेता है तो उसको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है। ज़्यादातर क्या होता है कि टू परसेंट का सीओडी भी होता है या एडवांस पेमेंट पर भी टू परसेंट का एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको मिलता है, तो ये आपके प्रॉफिट वॉल्यूम को बढ़ा देता है। दूसरी बात, आपके मन में ये प्रश्न होगा कि सर अगर इंस्टेंट पेमेंट ही हमारे पास होती तो हम क्रेडिट पर माल क्यों लेते? तो इंस्टेंट पेमेंट के लिए क्रेडिट पर माल भी मिल जाएगा, लेकिन आपके वेंडर को पेमेंट भी पहले मिल जाएगी। तो उसका तरीका क्या है, use the power of credit card and get extra cashback. अगर आप क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं ना तो तीन फायदे आपको होने वाले हैं। सबसे पहला फायदा क्या होगा, आप वेंडर को जो पे करेंगे वो ऑन टाइम कर देंगे, जिसकी वजह से आपको कैश डिस्काउंट मिल जाएगा। पहला फायदा क्या हुआ, कैश डिस्काउंट मिल गया। दूसरा फायदा क्या हुआ, आपको 45 टू 60 डेज का क्रेडिट मिल गया। अब आप मटेरियल को पहले बेच लें और उसके बाद में उसकी पेमेंट आपको क्रेडिट कार्ड की करनी होगी। तीसरा बेनिफिट क्या हुआ, जब आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी चीज़ बाय करते हैं तो आपको क्या मिलता है, कैशबैक, या आपको रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं जिनको आप अलग से एनकैश कर सकते हैं। तो आप क्या करें कि रॉ मटेरियल बाय करने के लिए भी क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, red ocean and blue ocean strategy. ये कई बार आपने सुना होगा, इसके ऊपर बहुत फेमस बुक भी है कि भाई जितने सारे कॉम्पिटिटर ना वो रेड ओशन में रहते हैं, वो कॉमन चीज़ों पर कॉम्पिटिशन करते रहते हैं। आपको ये देखना है आप अपनी इंडस्ट्री में ऐसा क्या नया कर सकते हैं, क्या बेहतर कर सकते हैं जो आपके कॉम्पिटिटर नहीं कर रहे हैं। जैसे आप मान लीजिए एक टेरिटरी में काम कर रहे हैं, आपने मल्टीपल आउटलेट्स के साथ टाई अप कर लिया जो आपके कॉम्पिटिटर नहीं कर रहे, आपका मटेरियल सप्लाई जा रहा है और अच्छा प्रॉफिट वॉल्यूम आपको हो रहा है। या आपने ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के साथ टाई अप करके अपना मटेरियल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के जरिए बेचना शुरू कर दिया, या आपने अपनी कंपनी में एसोसिएट पार्टनर बना लिए जो आपके लिए ऑन इंसेंटिव आपके साथ काम कर रहे हैं। तो कई ऐसे तरीके हैं जब आप रेड ओशन स्ट्रेटेजी से ब्लू ओशन स्ट्रेटेजी में आ जाते हैं और आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस भी यहाँ पर ले सकते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो क्या है, गिफ्ट इंस्टेड ऑफ डिस्काउंट। क्या कहते हैं कि भाई कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए ना बहुत सारी कंपनी गिफ्ट स्कीम्स निकालती हैं या डिस्काउंट स्कीम निकालती हैं। फ्रेंड, जर्मन कंपनी सबसे ज़्यादा विश्वास करती है गिफ्टिंग पर, ना कि डिस्काउंट पर। मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूँ। हमारी कंपनी में जो हार्डवेयर हम लोग लेते हैं वो हैटिक का होता है, जर्मन हार्डवेयर होता है, और उनको पता होता है कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, एक दो तीन चार पाँच, ये जो पाँच महीने हैं ना, इस समय गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से क्या होता है, कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो स्लो हो जाता है, और कंस्ट्रक्शन का काम स्लो होता है तो जो हार्डवेयर का जो सेल है वो भी घट जाता है। तो वो यहाँ पर क्या कहते हैं कि अगर हम डिस्काउंट देंगे तो शायद सेल ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन जर्मन कंपनीज का ये मानना है कि अगर डिस्काउंट देंगे ना तो उसके बाद भी सेल नहीं बढ़ेगी, क्योंकि यहाँ पर जो कंजम्पशन है वो बहुत लो है इन महीनों में। और एक बार अगर डिस्काउंट दे दिया तो जैसे ही ये अगस्त सितंबर कंप्लीट होगा, अक्टूबर आएगा, तो जो उनके जो बायर है वो उनसे फिर डिस्काउंट मांगना शुरू कर देंगे। तो वो क्या करते हैं, एक साइकोलॉजिकल स्कीम डिजाइन करते हैं। मैं एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए एक हार्डवेयर की कॉस्ट है दो हज़ार रुपये और वो कहते हैं सौ हार्डवेयर आपको लेने हैं, मतलब दो लाख रुपये का मटेरियल आपको ऑर्डर करना है। अगर वो टेन परसेंट डिस्काउंट दे देते हैं तो इसका मतलब बीस हज़ार रुपये का डिस्काउंट है, तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये में वो मटेरियल मिल जाएगा।
लेकिन सेल ना होने की वजह से जो ट्रेडर हैं या डीलर हैं वो माल नहीं लेते हैं। तो जर्मन की कंपनी क्या करती है, वो टेन परसेंट डिस्काउंट नहीं देती, वो एक अलग स्कीम निकालते हैं। क्या कि एक दो तीन चार पाँच छः, छः महीने तक अगर आपने हर महीने दो लाख का ऑर्डर दिया कॉन्स्टेंटली रेगुलर, तो हम आपको थ्री नाइट फोर डेज का जर्मनी का ट्रिप देंगे। अब यहां कैलकुलेशन को ध्यान से आप समझें, छः लाख की छः महीने में दो लाख की सेल का मतलब है बारह लाख रुपए की सेल, और बारह लाख रुपए में अगर उन्होंने डिस्काउंट दिया होता टेन परसेंट तो एक लाख बीस हज़ार रुपये डिस्काउंट हो जाता। वो क्या करते हैं, एक लाख बीस हज़ार रुपये में बल्क बाइंग में एक ऐसा पैकेज डिजाइन करते हैं जहां पर ट्रेडर्स को ट्रिप करवा देते हैं। तो ट्रेडर ऑफ सीजन होने की के बावजूद भी रेगुलर सेल के लिए मटेरियल उनसे लेता रहता है, चाहे माल बिके या ना बिके, अपने स्टॉक में रख लेता है, कहता है जब सेल खुलेगी तब माल बेच लेंगे। तो हैटिक ने जैसी कंपनी ने क्या किया, डिस्काउंट भी नहीं दिया और ऑफ सीजन में भी मटेरियल को बेच दिया, और अगर वो पैकेज वैसे भी बनाते तो उससे कम का बनता। तो उस पैकेज के एडवांटेज को दिखाते हुए, गिफ्टिंग के एडवांटेज को दिखाते हुए उन्होंने इस तरह से कर दिया, है ना। तो ये भी एक तरीका है जिसमें हम सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं और प्रॉफिट बढ़ सकता है। और ऐसे समय पर जब हमारा ऑफ सीजन चल रहा होता है तब भी हमारी सेल बढ़ जाती है। फिर स्पेशल डे फ्लैश सेल, कई बार क्या होता है, बहुत सारी कंपनीज के आपने देखे होंगे, जैसे big billion day, black Friday, है ना, छब्बीस जनवरी स्पेशल, ऐसे बहुत सारे स्पेशल डेज होते हैं जिन पर वो क्या करते हैं, फ्लैश सेल कर देते हैं। फ्लैश सेल का मतलब है जो बहुत सारे कॉमन प्रोडक्ट्स होते हैं ना, उन कॉमन प्रोडक्ट्स पे up to fifty percent discount, up to seventy percent discount, ये इस तरह की स्कीम निकालते हैं। और उसके एवज में जब कंज्यूमर वहाँ आता है तो इन प्रोडक्ट की बाइंग के लालच में वो वही प्रोडक्ट लेता है जिन पर हाई प्रॉफिट कंपनी को होता है। और ज़्यादातर डिस्काउंट ऐसे प्रोडक्ट्स पर दिया जाता है जिसमें ऑलरेडी कंपनी का profit margin बहुत बड़ा होता है। तो जहां पर profit margin बड़ा होता है उससे डिस्काउंट को कवर करते हैं और एक्स्ट्रा सेल ग्रैब कर लेते हैं, जो कंज्यूमर उनके यहाँ पहले नहीं आ रहा था उसको भी अट्रैक्ट कर लेते हैं। तो ये वो तरीके हैं जिनसे हम आसानी से कंज्यूमर के माइंड में अपने ब्रांड, अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज के लिए जगह बना सकते हैं, लॉयल कस्टमर बना सकते हैं, सेल्स के वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं और प्रॉफिट वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। तो इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न है बिजनेस को लेकर तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, ताकि आने वाले Videos में उस तरह के टॉपिक्स को कवर करते हुए हम आपकी ज़रूरत के हिसाब से आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।